की एक महीला जिसने 2014 में नसवंदी का ओप्रेशन करा एक साल में बैसने बच्ची को जनम दिया बच्ची के जनम के बाद में आज तक वो cmz उसे लेके कलेक्टर तक के यहां पर अपनी दरकास लगा चुकिया लेकिन उसको आज तक भी कंपन्शेशन नहीं मिला है आपको आपरेशन कराने के बाद में कैसे पता चला बच्ची होने का? और आपरेशन कहा कराय था आपने? इनका केस फेल होने के पीछे क्या कारण है? आपको आपरेशन करा दिया, सब कुछ बढ़िया हुआ फिर मैं इनके घर आई देखने के लिए बढ़िया थी एक दो महीना पीछे ये बोली मेरा पेट भारे भारापन है तो नहीं क्यों कि पता नहीं क्यों मैं मतलब एम सी से नहीं हुई है तो मैंने जाय के पीएस्य से पे लेगे इनके लिए पीएस्य सी पे में है और आपको अब क्या गरूं मैं, बताओ पनेशन के दोक्टर से मुलाकात की और उन से बात रहें वे इंटरवू लेना चाहिए तो उन्होंने मुझे से इंटर्वू देने के लिए मना किया और जानकरी चाहिए कि क्या कारणे की ओप्रेशन आपके यहाँ पे फेल हो रहे हैं तो उन्होंने मुझे कोई जबाब नहीं दिया जिसके करण गाम में और महिला नस्वंदी कराने के लिए तयार नहीं है ऐसी इ करकता को भी काफी परेशानियों को असामना करना पड़ रहा है और महिलां को भी अपने घर से घर में पती की सास की बुरी बली बातें सुनने को मिल रही है आपने डॉक्टर सिवलेरी जी से जाके मिले नहीं आप एक साल में करी चार से पंच केस प्रेस की बनाती मांजाणियों कीज है एक लोड़ चाही है पर हम क्या होड़कि करें और प्र एक साल में करीब चार से पांच केस फेल हो गए है और एक महिला की ऐसी ही हालत में मिर्तु भी हो गई है हम चाहते हैं कि इस महिला को राज्य सरकार के द्वारा जो केस फेल हुआ है उसका कमपनेशेशन दिया जाए जिससे ही अपने बच्चों का पालन पोशन सही तरीके से कर सके जिसमें करोली सीमेचो का नंबर है 9116140001 सुनीता कसेरा इंडिया अनहड के लिए